आप देख रहे हैं AADI UDASIN NEWS।
बोलिए जी उदासीन आचार्य शिव स्वरूप जगत गुरु श्री श्री चंद्रदेव भगवान की जय। आज उदासीन न्यूज़ पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। मैं आपके साथ खुशप्रीत और आप सभी आज उदासीन न्यूज़ के द्वारा दर्शन कर रहे हैं ऐतिहासिक स्थान श्री चंद्र चरण पादुका भगवान श्री चंद्र मंदिर उदासीन आश्रम मामुन साहिब के। इस स्थान पर उदासीन संत सेवा संभाल कर रहे हैं, जिनका नाम श्री श्री 108 श्रीमान महंत चंद्र मुनि जी उदासीन महाराज है। वे स्वभाव के बहुत अच्छे संत हैं। सभी से वे प्रेम भाव से बात करते हैं। सभी संतों एवं संतों की सेवा करते हैं। यह स्थान पठानकोट से तीन मील के तीन मील दूरी के फासले पर डलहौजी रोड पर स्थित है। इस स्थान का जो इतिहास है वो इस प्रकार है कि यहाँ पर एक दिन सुबह जब भगवान श्री चंद्र जी भारत से चलकर आए थे तो यहाँ पर आकर उन्होंने निवास किया था। ये वे दातुन कर रहे थे तो कुछ औरतें खाई में से जल भरकर आ रही थी। भगवान जी ने कुल्ले के लिए जब उनसे जल मांगा तो एक माता ने कहा कि बहुत गहरी खाई से जल भर कर लाए हैं, ऐसे कैसे दे दें, अगर शक्ति है तो यहीं से जल निकाल लो। यह कथन सुनकर बाबा जी ने अपना चिमटा जमीन पर मारा और पानी का चश्मा निकाल लिया। उसी पानी से आपने कुल और स्नान किया। इस कौतुक की खबर जब शहर में पहुंची तो संगतें दर्शन करने के लिए आ गई। आज इस स्थान पर चरण पादुका भगवान श्री चंद्र के मंदिर में मौजूद है। सुबह शाम आरती होती है और गांव के सब लोग श्रद्धा से कीर्तन करते हैं और सभी संगतों की मनोकामनाएं पूरी होती हैं।
श्री चंद्र भगवान की जय। योगीराज बाबा बनखंडी साहिब की जय। निर्वाण देव की जय। गोला साहिब की जय। ध्वजा साहिब की जय। रामचंद्र की जय। उमापति महादेव की जय। रमापति रामचंद्र की जय। वृंदावन कृष्ण बलदेव की जय। आज शक्ति माता दुर्गा भगवती की जय। पवन पुत्र हनुमान की जय। सत्य सनातन धर्म की जय। गौ माता की जय। धरती माता की जय। सर्व संत हरि भगतन की जय। आपने अपने श्री गुरुदेव महाराज की जय। मात गंगे हर, नर्मदे हर, जटाशंकरी हर। ओम नमः पार्वती फतेह। हर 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 महादेव।
श्रीचंद भगवान बाट साहब आए, चतुर्मासा वहाँ पहले किया, बाट साहब से चले। बाट साहब यहाँ से बारह किलोमीटर है। फिर ममून डलहौजी रोड पठानकोट से ममून पहुँचे। यहाँ जल की व्यवस्था कहीं नहीं थी, तो बाबा जी रात को यहीं ठहरे थे। रात को बाबा जी ने सुबेरा जब हुआ तो जल यहाँ दरियाव पास में चक्की है, वहाँ से पानी लाते थे माइयाँ, तो वहाँ से बाबा जी ने पानी ही मांगा था। तो एक माई ने इनकार कर दिया, दूसरी माई ने बाबा जी को जल कमंडल में दे दिया, दे दिया कमंडल में, तो माई अपने घर चली गई। जब उसका घड़ा पानी का भरा हुआ घर में देखा तो माई वापस आ गई, बाबा जी के चरणों में गिर गई। तब बाबा जी ने तब बाबा जी ने माई को आशीर्वाद दिया कि माया माता पानी तो पास में है, लेकिन माई ने कुछ मांगा नहीं। बाबा जी बोला कि माई जो मांगना है सो मांग लो। अब जब परमात्मा मिल गया तो मांगना क्या उनको है। फिर जब मांगा नहीं तो बाबा जी ने अपनी वही दातुन जो कर रहे थे वो दे दिया माता को। तो वही पेड़ सामने आज मौजूद खड़ा है। पीपल को हरा कर दिया, दातुन का पेड़ बाबा जी का है। पानी वहीं बाबा जी ने चिमटा से निकाला था, आज वो बंद हो गया है, स्रोत वहाँ बंद हो गया है। तो पानी निकाला, फिर बाबा जी यहाँ से थोड़ा तो संत मन में आ ही जाता है, तो बाबा जी ने थोड़ा कह दिया कि माता आपके यहाँ पानी पूरा नहीं होगा। तो आज यहाँ इतनी व्यवस्था पानी की है, पानी नहीं पूरा होता है। फिर यहाँ से बाबा जी चंबा के प्रस्थान हुए। एक जगह और है बीच में, यहाँ से आठ किलोमीटर है, फौज के अंदर है वो, तो रात वहाँ काटी। वहाँ से बाबा जी फिर चंबा चले गए, फिर यहाँ रुक नहीं पाए। इसलिए भेष भगवान की श्री चंद्र ने चंबा में शिला तैराई है। अब जब जाओगे यहाँ से तो शिला आपको मिलेगी, दर्शन होंगे उसके, वहाँ रखी हुई है। गणेश दास महाराज, रिंकू महाराज ये यहाँ आए हैं बाबा जी के दर्शन करने के लिए। तो सर्व समर्थ यहाँ बाबा जी के सर्व प्रताप से आशीर्वाद लेके आए हैं।
AADI UDASIN NEWS YouTube channel के माध्यम से आप सभी दर्शकों ने श्री चंद्र चरण पादुका, श्री चंद्र मंदिर उदासीन आश्रम मामुन साहिब के दर्शन किए। अब हम आपको शिला साहिब श्री चंद्र मंदिर चंबा साहिब के दर्शन करवाने के लिए लेकर जा रहे हैं। अब AADI UDASIN NEWS की टीम शिला साहिब श्री चंद्र मंदिर चंबा साहिब में पहुंच चुकी है। आज सभी दर्शक श्री चंद्र मंदिर शिला साहिब के दर्शन कर रहे हैं।
इस स्थान की ऐतिहासिक जानकारी AADI UDASIN NEWS के द्वारा आप तक पहुंचाई जा रही है, जो कि इस प्रकार है कि जब श्री चंद्र भगवान जी मामुन साहिब से चंबे के लिए चल पड़े थे तो जब वह रावी पर पहुंचे तो एक साधु ने बताया कि चंबे का राजा चरपट योगी ने अपनी शक्तियों द्वारा अपने वश में कर लिया है और मलाह को हुक्म है कि किसी भी साधु को रावी से पार ना आने दे। और साथ ही रावी में पानी का ज़्यादा जोर होने के कारण मलाह ने अपनी बेबसी जाहिर की कि मैं नौका पर और सवारी नहीं चढ़ा सकता। तब भगवान श्री चंद्र साहिब जी ने एक रावी किनारे पड़ी एक शिला को इशारा किया कि तुम ही चलो, चलकर चरपट योगी की शक्ति देख लेते हैं। वचन करने की ही देरी थी कि शिला पानी में अपने आप तैरने लगी। उस पर खड़े होकर आप दूसरे किनारे पर जा पहुंचे। ये कौतुक देखकर मलाह सवारियों सहित चरणों में नतमस्तक हो गया। आज भी वे शिला मौजूद मौजूद है। रोजाना धूप बत्ती करके उसकी पूजा की जाती है। इसके उपरांत चरपट योगी को पता चला कि भगवान श्री चंद्र जी आ गए हैं तो डरता डरता वे आया और नमस्कार किया। भगवान जी ने कहा कि आप भारत से भी इसी इसीलिए निकाले गए थे कि आप अपनी शक्तियों का दुरुपयोग करते हैं और यहाँ आकर भी आपने यही काम पकड़ लिया। तब चरपट ने बाबा श्री चंद्र जी से मुआफ़ी मांगी और स्थान छोड़कर चला गया। पहले इस शिला की सेवा एक संत करता था और कुछ समय बाद वह भी गृहस्थी हो गया और उसका वंश भी अब तक सेवा करता आ रहा है। इस स्थान पर दूर दूर से संगत श्रद्धा से माथा टेकने के लिए आती है और भगवान श्री चंद्र साहिब जी सभी की मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हमारी अन्य वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद।